हेलो स्टूडेंट, मैं पवन मिश्रा और आज की इस वीडियो लेक्चर में हम school leadership B.Ed two three four में आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं Teamleadership, समूह नेतृत्व। तो आज की इस वीडियो लेक्चर में जो हम पॉइंट्स कवर करने वाले हैं Teamleadership में, हम जो पॉइंट्स कवर करने वाले हैं, सबसे पहले हम देखेंगे कि Teamleadership, समूह नेतृत्व होता क्या है, और उसके बाद leadership qualities to motivate the team, कि समूह को प्रेरित करने के लिए नेतृत्व के गुण कौन-कौन से होने चाहिए, और उसके बाद देखेंगे the importance benefits of teamleadership, कि समूह नेतृत्व के क्या लाभ हैं, क्या महत्व हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ये तीन पॉइंट्स कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Teamleadership होती क्या है। Team leadership refer to efficiently leading a group. देखो, जैसे नाम से कितना हमें आ, बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है, क्लियर पता चल रहा है कि Teamleadership की टीम को लीड करना, समूह को नेतृत्व करना। तो team leadership refers to efficiently leading a group. समूह नेतृत्व से तात्पर्य एक समूह का कुशलतापूर्वक नेतृत्व करने से है। तो नाम से और काफ़ी स्पष्ट परिभाषा है, काफ़ी चीज़ें कि अपनी टीम का कुशलतापूर्वक नेतृत्व करना। It includes getting the job done, making decisions, uh, solving problems, adapting to changes, making plans and achieving goals. कि इसमें क्या-क्या चीज़ें शामिल है? इसमें काम को पूरा करना, निर्णय लेना काम से संबंधित समस्याओं का हल करना, साथ मिलकर बदलाव के लिए आदत डालना कि समय के साथ जो भी चेंजेस आ रहे हैं तो उस चेंजेस के लिए अपनी टीम को वो हैबिट डालना कि उस चीज़ को एक्सेप्ट करें, योजना बनाना और लक्ष्य को हासिल करना। तो ये सारी चीज़ें Teamleadership का, समूह नेतृत्व का एक हिस्सा है। Leadership of teams need to uh, not only focus on motivating their employees to perform to the best of their ability, but to also ensure that the organization is successful. तो समूह नेतृत्व को न केवल अपने सदस्यों को अपनी क्षमता का क्षमता का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करने पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है, बल्कि यह भी सुनिश्चित करना है कि संगठन किस तरह से सफल हो। तो समूह नेतृत्व क्या है कि अपनी टीम को, अपने समूह का आ, आ, की मतलब जो क्षमता है उसमें वृद्धि करना है ताकि वो अच्छा प्रदर्शन करें, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करें। लेकिन इसके साथ साथ ये भी उनको सुनिश्चित करना है कि जो उनका संगठन है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी आगे बढ़े, वो भी सफलता की राह पर आगे बढ़े। तो अपने टीम को तो साथ ले जाना है, आगे बढ़ाना है, साथ के साथ अपने संस्था को भी आगे बढ़ाना, ये Teamleadership का एक दायित्व है।
अब leadership quality to motivate the team, कैसी कौन कौन सी leadership क्वालिटी है समूह को प्रेरित करने के लिए कौन कौन से जो गुण होने चाहिए, leadership क्वालिटीज़ कौन कौन सी होनी चाहिए। तो हम देखते हैं providing a vision and purpose, कि जो अपनी टीम को एक दृष्टि और एक उद्देश्य प्रदान करना है, क्योंकि जैसे हमें पता है कि कोई भी हम चाहे हमारा अपना व्यक्तिगत जीवन क्यों ना हो, बिना उद्देश्य के हमारा जीवन व्यर्थ होता है, यूजलेस होता है बिल्कुल। तो उसी तरह से एक टीम तभी आगे बढ़ती है जब उनके सदस्यों को एक विजन, एक पर्पज, एक दृष्टि और एक उद्देश्य प्रदान किया जाता है और उसको पाने के लिए उनको समय समय पे मोटिवेट किया जाता है, उनका हमेशा उत्साह बढ़ाया जाता है। तो अगर हम leadership क्वालिटी की बात करते हैं टू मोटिवेट द टीम, तो अपनी टीम को एक दृष्टि, एक उद्देश्य प्रदान करना, एक विजन एंड पर्पस देना उनको। सेट क्लियर गोल्स की स्पष्ट लक्ष्य निर्धारित करना, कि लक्ष्य स्पष्ट होगा तो हम उसको प्राप्त करने के लिए हम तीव्रता से आगे बढ़ेंगे, हम पूरा प्रयास करेंगे, तो गोल को सेट करना। लीड बाय एग्जाम्पल कि उदाहरण प्रस्तुत करना, और उदाहरण क्या कि एक टीम लीडर वही है कि जो दूसरों का उदाहरण ना देकर खुद ही अपनी टीम के लिए एक उदाहरण बने, ताकि उसके टीम के लोग उससे प्रभावित हों और सब मिलकर अपने अपना पूरा प्रयास करें अपनी टीम को आगे बढ़ाने के लिए, अपने संस्थान को आगे बढ़ाने के लिए। एनकरेज टीम वर्क, समूह कार्य को प्रोत्साहित करना, कि अपने समूह को जो ग्रुप वर्क है, जो समूह कार्य है, उसको प्रोत्साहित करे, हर मेंबर के साथ समान व्यवहार करे, सभी को साथ लेकर सर चले। बी ऑप्टिमिस्टिक एंड पॉजिटिव, हमेशा आशावादी और सकारात्मक बने रहना, आशावादी कि हमेशा होपलेस होना और फेलियर में भी सक्सेस को ढूंढना, कि नाकामयाबी में भी कामयाबी को ढूंढना और हमेशा सकारात्मक रहना एक अच्छे टीम लीडर की विशेषता है। तो बी ऑप्टिमिस्टिक एंड पॉजिटिव हमेशा बने रहना। गिव प्रेज एंड रिवॉर्ड्स की अपने जो कर्मचारी हैं, जो समूह है, अगर हम इसको एक क्लासरूम से जोड़ते हैं तो हमेशा अपने बच्चों की उनके प्रयासों की प्रशंसा करना और उनकी हमेशा उनको पुरस्कृत करना, उनको रिवॉर्ड देना, चाहे शाबाशी है चाहे कोई वस्तु है, तो जिससे क्या होता है कि जो कर्मचारी हैं, जो विद्यार्थी हमेशा अभिप्रेरित रहते हैं और काम को पूरी उत्साह के साथ करते रहते हैं। तो ये जितने पॉइंट्स हम कर रहे हैं, हम हमें क्या करना है कि हम school leadership का कर रहे हैं, तो हर पॉइंट्स को हम अपने क्लासरूम के साथ जोड़ सकते हैं कि जैसे अगर हम आशावादी और सकारात्मक है तो एक शिक्षक का क्या कार्य है कि हमेशा सकारात्मक बने रहना, आशावादी बने रहना, बच्चों का हमेशा मोटिवेट करना कि उनकी कमियों में भी उनको एक अवसर प्रदान, इस तरह से प्रस्तुत करना कि बच्चे अपनी कमियों में भी एक अवसर को ढूंढ सकें।
कम्युनिकेट विद द टीम के समूह के साथ संवाद करना बहुत ज़रूरी है कि अपने जो समूह है, जो क्लासरूम है, सभी के साथ संवाद करना बहुत ज़रूरी है ताकि सबकी समस्याओं के बारे में पता चल सके क्या क्या समाधान हो सकते हैं। तो अपने समूह के साथ एक वार्तालाप करना, सबके साथ बात करना भी एक अच्छे नेता के गुण है। एम्पावर टीम मेंबर्स सदस्यों को सशक्त बनाना, उनको मोटिवेट करना, उनका उत्साहवर्धन करना। अपने अगर क्लासरूम की बात करें तो बच्चों को हमेशा मोटिवेट करना, हमेशा उनकी उनका मतलब हम कहते हैं सशक्त बनाना मतलब उनको हमेशा अपने विचारों को प्रकट करने का अवसर प्रदान करना, उनको हमेशा अभिप्रेरित करना ताकि वो अपने काम को बहुत अच्छे से कर सकें, उनकी, उनका जो मनोबल है उसको बढ़ाना। The importance benefits of team leadership के समूह नेतृत्व है, उसके क्या लाभ है, क्या महत्व है। तो team becomes accountable for work की इससे क्या होता है कि जो टीम है वो अपने काम के लिए जवाबदेह बनती है, अकाउंटेबल बनती है और इससे क्या होता है कि वो अपने काम को बहुत अच्छे से करती है। एक उदाहरण के लिए अगर एक शिक्षक है अपने क्लास के लिए जवाबदेह होता है, बच्चों के पेरेंट्स के लिए जवाबदेह होता है, तो अपने काम को बहुत अच्छे से करता है क्योंकि बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसकी है। तो अगर बच्चे अगर सही से नहीं पढ़ पा रहे, सीख नहीं पा रहे, तो एक जिम्मेदारी उसकी भी है। तो अपने काम के लिए जो टीम है वो हमेशा जवाबदेह होते हैं। Team becomes more effective units when they have a common goal कि एक समान लक्ष्य होने पर समूह अधिक प्रभावी इकाई बन जाते हैं और बहुत अच्छे से कार्य करते हैं। Mutual disputes are settled peacefully कि जो आपसी विवाद हैं आपस में मिलकर बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से उसको, उसका निपटारा हो जाता है। टीम मेंबर्स आर एम्पावर्ड, समूह के सदस्य हमेशा सशक्त बनते हैं, आ, उनकी जो प्रतिभा है वो निखर कर सामने आती है, उनको पूरी अवसर मिलता है। Team members feel appreciated and motivate के समूह के जो सदस्य हैं, जो क्लासरूम में जो बच्चे हैं, हमेशा किस तरह से फील करते हैं, मोटिवेटेड एंड अप्रिसिएटेड, उत्साहित और अभिप्रेरित महसूस करते हैं। The decision making process become simple and effective कि इससे क्या होता है, जब डिसीजन निर्णय निर्माण में जब सभी का भागीदारी होती है तो निर्णय निर्माण की प्रक्रिया सरल और प्रभावी हो जाती है, क्योंकि हमेशा एक काम को करने के बहुत अच्छे अच्छे अलग अलग आइडियाज़ होते हैं, तो इससे निर्णय लेने की प्रक्रिया सरल और प्रभावी बन जाती है। Work is completed quickly and efficiently कि काम जल्दी और बहुत अच्छे से कुशलता से पूरा होता है। Work is distributed according to the talent ability of the members की सदस्यों की प्रतिभा क्षमता के अनुसार ही काम का वितरण किया जाता है। तो आज के इस क्लास में इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में हम थर्ड यूनिट के एक नए टॉपिक के साथ आएंगे। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।